इस जेई एस्पिरेंट की JEE Mains में 99.3 के आसपास परसेंटाइल आई और उसने मुझसे एक सवाल पूछा, भैया JEE Mains में तो परसेंटाइल आई गई है, कोई ना कोई एनआईटी अच्छा खासा मिल ही जाएगा, अब मेरा ना मन सा नहीं कर रहा है एडवांस की तैयारी करने का। लाइक मैं तैयारी कर रहा हूँ पर मेरे को अंदर से वो फील नहीं आ रही। I kind of feel satisfied enough because of it. वो जो तोड़ के पढ़ाई करने वाली फीलिंग होती है ना, वो नहीं आ पा रही है मेरे अंदर। And that's what I told him. देखो यार, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनके अंदर ये फीलिंग होती है कि जैसे एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे बिल्कुल मैं उड़ते परिंदे की तरह वो करना शुरू करूँगा जो मेरा मन कर रहा है। बहुत टाइम हो गया ये जेई की तैयारी करते करते, इतनी सारी फ्रस्ट्रेशन को झेलते झेलते। Now I want to get started with what's next. But the thing is कि तुमने दो साल मेहनत करी और दो साल मेहनत करने के बाद तुम्हें ये एनआईटी जो भी तुम चाह रहे हो वो तुम्हें मिल जाएगी, ठीक है। पर यहाँ पर ये नोटिस करो कि यहाँ पर सिर्फ दो महीने की मेहनत के बाद, दो महीने भी नहीं, एक महीना बचा था जब उसने ये सवाल पूछा था, सिर्फ एक महीने की मेहनत के बाद तुम्हें शायद कोई बेहतर आईआईटी मिल सकती है। तो इस चीज़ को एक बार कंपेयर करो, दो साल की मेहनत के बाद एक एनआईटी मिली और यहाँ पर सिर्फ एक महीने की मेहनत के बाद एक बेहतर आईआईटी मिल सकती है। इस महीने का रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना ज़्यादा है। This is a very crucial time for everyone who is preparing for JEE Advanced. इस टाइम पर तुम जितना ज़्यादा एफर्ट डाल लोगे और जितना ज़्यादा स्मार्टली एक्ट कर लोगे, you will end up gaining exponential returns. अगर नॉर्मल डे की एक घंटे की मेहनत के बाद एक्स रिटर्न मिलता है तो इन दिनों की एक घंटे की मेहनत के बाद थ्री एक्स रिटर्न मिलेगा। It's just an analogy, कोई स्टैटिस्टिकली नहीं बोल रहा हूँ X three X. So there is no chance that you should back off. So अगर तुम कोई ऐसे जेई एस्पिरेंट हो जिसका JEE Mains हो गया है और अब वो आने वाले टाइम में किसी और एग्जाम की तैयारी कर रहा है, फिर jee advanced की कर रहा है, फिर बिट्स की कर रहा है, फिर और किसी कॉलेज के एंट्रेंस की एग्जाम की तैयारी कर रहा है, this is not the time when you should be involved in any sort of distraction of even fifteen minutes a day. I have told you the analogy. इस समय का एक घंटा तीन घंटे के बराबर है। So don't you dare to waste it. तुम्हारे आने वाले चार साल ड्रास्टिकली इंप्रूव हो सकते हैं और वो चार साल तुम्हारी ज़िंदगी को काफ़ी एक्सटेंट तक डिटरमाइन करेंगे। सो I hope कोई भी स्टूडेंट जो ऐसा सोच रहा होगा कि मैं रिलैक्स कर लूँ अभी, this is my advice for you. Also काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जेई 2022 के इस वीडियो को देख रहे होंगे जो अभी अपने कॉलेजेस की काउंसलिंग में व्यस्त हैं और कंफ्यूज हैं कि भाई कौन से कॉलेज में जाएं, इतने सारे ऑप्शंस हैं। I will soon make a dedicated video on it, क्योंकि बहुत सारी I would say misleading information आपस में एनवायरनमेंट में फैली होती है इस चीज़ को लेकर। Before that happens I like to make you aware of a very useful tool जो आपकी इस प्रॉब्लम को काफ़ी एक्सटेंट तक एलिमिनेट कर सकता है। That is college Dost. It's a very convenient WhatsApp based chatbot and free to use obviously, because काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं इस बारे में कि भाई कौन सा कॉलेज बेस्ट अवेलेबल है हमारे लिए इस एक्स वाई जी रैंक पर, और जो हमारे आसपास के एनवायरनमेंट में जो कॉलेज पॉपुलर होता है, जो लाइक सोशल नॉर्म्स होते हैं हमारे आसपास के एनवायरनमेंट में, उसको ही फॉलो करते हुए हम एक कॉलेज को सेलेक्ट कर लेते हैं।
There are many people I know जो अगर सेम रैंक पे दूसरा कॉलेज चूज़ करते तो उनकी ज़िंदगी रिलेटिवली बेटर हो सकती थी इन टर्म्स ऑफ एक्सपोजर जो उन्हें कॉलेज में मिलता है। So with the help of this tool College Dost, you can stay updated with options जो तुम्हारे लिए अवेलेबल हैं। The best part I like about it is कि ये एक WhatsApp बेस्ड चैट बॉट है और उसको यूज़ करना इतना ज़्यादा कन्वीनियंट है, क्योंकि मुझे याद है मेरे टाइम पे भी बहुत ज़्यादा मेरे को दिक्कत हुई थी इस चीज़ में। कोई ढंग से गाइडेंस करने वाला था ही नहीं, वही यूट्यूब चैनल देख के काम चलाना पड़ता था, अलग अलग वेबसाइट्स को सर्व करना पड़ता था। So I think it will save you a lot of time और इस फेज़ में जो वो टेंशन होती है वो भी एलिमिनेट हो जाएगी। So if you are a JEE aspirant जो अभी इस फेज़ में है कि भाई कौन सा कॉलेज लूँ समझ नहीं आ रहा, क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल हैं, do check out College Dost. Again I am saying link is in the description.